21 जून को मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव की तैयारियाँ शुरू हो गई हैं। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सोशल मीडिया पर भद्रासन करते हुए अपना एक वीडियो पोस्ट किया। वीडियो साझा करते हुए प्रधानमंत्री ने इस बात पर जोर दिया कि भद्रासन जोड़ों को मजबूत करने और घुटनों में दर्द को कम करने के लिए कारगर है, साथ ही पेट के लिए भी लाभकारी है। वीडियो में स्वास्थ्य लाभों के साथ-साथ अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में आसन की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। इधर इस महोत्सव को लेकर छत्तीसगढ़ के विभिन्न जिलों में भी हलचल शुरू हो गई है। इसी कड़ी में इस्पात नगरी भिलाई में आम जनमानस में योग के प्रति जागरूकता के लिए योगासन की मुद्राओं का अभ्यास कराया जा रहा है। योगाभ्यास के लिए आई महिलाओं में उत्साह और उमंग नजर आया। इस अवसर पर उन्होंने बताया कि योग के विभिन्न आसनों से उन्हें शारीरिक और मानसिक ऊर्जा के साथ उनके जीवन में एक नई शक्ति का संचार का एहसास हो रहा है।
महिलाएँ ही उठाती हैं, है ना? घर का घर के सभी बड़े बुज़ुर्गों का ध्यान महिलाएँ ही रखती हैं, स्वास्थ्य का, खान-पान का। इसीलिए महिलाओं को अपने शरीर के लिए भी सोचना है और अपने शरीर पे भी ध्यान देना है, क्योंकि अगर घर की महिलाएँ स्वस्थ रहेगी तो हमारा परिवार, हमारा घर भी स्वस्थ रहेगा।
योग करने से हमारा शरीर भी स्वस्थ रहता है और मन भी स्वस्थ रहता है। हम महिलाएँ सभी योग करेंगे तो अपने घर वालों को भी स्वस्थ रख पाएँगे। करो योग, रहो निरोग।
ज़रूर ज़रूर अपने पूरे चौबीस घंटे के अपने पूरे समय में से कम से कम आधा या एक घंटा अपने लिए ज़रूर समय निकालें और बिल्कुल आप सब लोग डेली इसको अपनी प्रैक्टिस में लाएँ और योग ज़रूर करें। इससे आपका भी फ़ायदा होगा और आपके परिवार का भी फ़ायदा होगा।
वहीं योग संगठन के सदस्य पी के चोपड़ा ने दूरदर्शन समाचार से बातचीत में बताया कि देश में योग के परिदृश्य को आकार देने में विभिन्न संगठनों द्वारा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जा रही है। संगठनों के समर्पण ने यह सुनिश्चित किया है कि योग को पूरे देश में प्रभावी रूप से बढ़ावा दिया जाए।
अच्छे अच्छे रोग जो हैं आजकल योग के थ्रू सॉल्व हो रहे हैं और जितनी भी जटिल समस्याएँ हैं वो प्राणायाम के थ्रू भी सॉल्व होती हैं और महिलाएँ जिन जिन को कुछ कुछ समस्याएँ हैं वो ठीक हो गई हैं। और मैं हर महिला से ये आग्रह करता हूँ कि योग को अपनाएँ और हमेशा निरोग रहें।
गौरतलब है कि इस वर्ष के अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम महिला सशक्तिकरण के लिए योग के साथ मनाया जाएगा।